Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ aloo Paratha की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे पाँच आलू लिए हैं, उसे अच्छे से धो के कुकर में सीटी लगवा दी है। फिर हम आटा गूँथ लेंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे तीन चम्मच आटा लिया है। स्वाद अनुसार यहाँ पे मैं नमक ऐड कर दूँगी। फिर थोड़ा सा ऑयल भी लिया था तो वो भी ऐड कर देंगे। फिर थोड़ा सा पानी लगा के मैं यहाँ पे आटा गूँथ लूँगी। फिर उसे पंद्रह मिनट रेस्ट करने के लिए यहाँ पे मैं रख दूँगी। तब तक हम आलू को मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आलूओं को अच्छे से मैश कर दूँगी। यहाँ पे मैंने प्याज और शिमला मिर्च को चॉपर में चॉप कर दिया था, तो वो भी यहाँ पे ऐड कर दिया मैंने। फिर थोड़ा सा ग्रीन चिली लिया है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पत्ती भी ऐड कर दिया है। फिर यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड की है और टेस्ट के लिए ऑरिगेनो ऐड कर दिया है। फिर थोड़ा सा नमक। फिर यहाँ पे एक चीज़ स्लाइस ऐड की है मैंने यहाँ पे। फिर अच्छे से सभी को हम हाथों से मैंने मिक्स कर दिया है। तो ये रहा हमारा आलू का स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। तो अब हम पराठा बेलने के लिए यहाँ पे मैंने डो ले लिया है और थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी। फिर अब हम यहाँ पे अपने आलू की स्टफिंग को भरेंगे। तो एकदम ज़्यादा नहीं भरना है, नहीं तो आलू आपके पराठे तो बाहर निकलने लगेंगे। तो यहाँ पे चीज़ स्लाइस भी ऐड कर दिया। मैंने सोचा कि थोड़ा सा आलू चीज़ पराठा भी बना दिया जाए। तो सूखा आटा लगा के मैं यहाँ पे अच्छे से पराठे को बेल लूँगी। तो तवा हमारा गर्म हो गया है, तो हम पराठे को उस पर सेकने के लिए रख देंगे। तो देखिए हमारा एक साइड से सिक गया है पराठा, तो यहाँ पे ऑयल लगा लूँगी। फिर दूसरे साइड से भी पलट के यहाँ पे ऑयल लगा दूँगी। तो इसे बिल्कुल क्रिस्पी होने तक मैंने सेक लिया है। तो देखिए हमारा क्रिस्पी क्रिस्पी aloo Paratha एकदम रेडी है, बहुत ही tasty बना था। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने चीज़ डाला था, तो अपने हाथों से पराठा इतना गर्म था कि दिखाने भी नहीं बन रहा है, लेकिन देखिए बहुत ही tasty बना था। तो इसे मैंने मीठी दही के साथ खाया था। आप इसे अपने घर पे बनाइए, बहुत ही यम्मी लगता है। Thanks for watching, bye.